Hello everyone, good morning and welcome to our channel let us be professional. आपका एक बार फिर हमारे चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में आपके लिए लेके आए हैं आपकी स्टोरी की बुक्स के first poem the road not taken की hindi एक्सप्लेनेशन, उसकी समरी। इस वीडियो में हम इसी पोएम के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, THE ROAD NOT TAKEN। इसके राइटर रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी हैं। इस पोएम में क्या चीज़ बताई गई है उसी चीज़ को हम डिस्कस करने वाले हैं hindi में। तो आइए बिना किसी देरी के बढ़ते अपने इस टॉपिक की तरफ। उससे पहले एक ही रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आगे के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाती रहे। ओके, तो लेट्स स्टार्ट। राइटर इसके हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी। ये बताना क्या चाह रहे हैं, जैसे कि इन्होंने इस पोएम में बताया है कि मैं एक ऐसी जगह पे खड़ा हूँ जहाँ से मेरे लिए दो रास्ते हैं। राइटर का यहाँ पे बताने का जो मतलब है, जो पोएट बताना चाह रहे हो, हमें बता रहा है कि हमारी लाइफ में भी ऐसे ही समस्याएं आती हैं। हमारे पास हमेशा दो ऑप्शन होते हैं, हम दोनों में से का सिलेक्शन करना होता है और वही सिलेक्शन हमें सही या गलत रास्ते पे लेके जाते हैं और बताते हैं कि हमने सही रास्ता चुना या गलत रास्ता चुना। तो ये चीज़ें इस पोएम में बताई गई हैं, कैसे वो दो रास्ते कौन होते हैं। एक तो रास्ता वो होता है जिस पे ज़्यादा लोग जाते हैं, हम भी आंखें बंद करके कहते हैं इस पे ज़्यादा लोग जा रहे हैं तो हम भी इसी पे जाएंगे, तो पहला एक रास्ता हो जाता है। दूसरा क्या होता है, इस पे कम लोग जाते हैं, उस पे हम ये सोच के नहीं जाते कि इस पे तो बहुत कम ही लोग जा रहे हैं, यानी अच्छा नहीं होगा। लेकिन वही जिस पे कम लोग जा रहे होते हैं वही कुछ अलग होता है, आगे चल के वही रास्ता कुछ डिफरेंट होता है जिसका अलग नाम होता है, है ना। और जिस पे सारे लोग जा रहे होते हैं, जिसे होता नहीं कि भेड़ चाल, आ, एक बकरी भेड़ जो होती है आप जान रहे होंगे, एक जिधर जाती सारी उसी के पीछे पीछे लग जाती हैं। हाँ, ये नहीं देखेंगी कि फर्स्ट वाली कहाँ गई थी, मैं उसके पीछे जा रही हूँ तो वो क्या करेगी। ठीक ना, एक छोटा सा जोक सुनाते हैं। एक भेड़ थी, भेड़ के जोक नहीं है बट इट्स अ भेड़ चाल के ऊपर है। एक गाड़ी थी, बीस भेड़ें थीं। अब एक भेड़ उस गाड़ी के पीछे जाने लगी तो उसके पीछे पीछे जो और भेड़ें थे उसके पीछे लग गईं। हाँ, अब क्या हुआ, भेड़ जो घूम के चली आई, फिर उसने देखा कि उसके पीछे जो भेड़ थी उसके पीछे लगी, उसको देखते हुए अगली भेड़ उसके पीछे लग गई, उसको देखते हुए अगली भेड़, यानी एक भेड़ गोल चक्कर लगा के आई, तब तक उसने देखा कि इसके पीछे जो सबसे लास्ट में भेड़ थी उसने लगा मैं इसके पीछे जाती हूँ, ये उसके पीछे लग गई और सारी भेड़ वन बाय वन ऐसे चक्कर लगाते रह गए। हाँ, तो ओके, फ़िलहाल अब यहाँ बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो यहाँ पे जो राइटर हैं एक ऐसे रास्ते पे खड़े हैं जहाँ से इनको दो दो रास्ते दिखाई दे रहे हैं।
दो सड़कें दिखाई दे रही हैं जो कि लेफ़्ट और राइट कोई भी हो सकती हैं, यानी कि सड़कें ये हमारी लाइफ के कोई भी कार्य कर रहे हैं तो इसके दो रास्ते होते हैं, दो ऑप्शन होते हैं हमारे पास। तो यहाँ भी राइटर भी वैसे है। तो यहाँ पे राइटर बता रहे हैं टू रोड्स, पहले मैं इसको प्रोनाउंसिएट कर रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिए, इसके बाद मीनिंग को भी बताऊँगा। बता रहा two roads diverged in a yellow wood and and sorry I could not travel both and be one traveller long I stood and looked down one as far as I could to where it bent in undergrowth. अब राइटर्स में क्या बता रहे हैं, two roads diverge in a yellow wood, दो सड़कें, दो रास्ते, लेफ़्ट और राइट, यानी कि जहाँ मैं खड़ा हूँ यहाँ से दो रास्ते आगे गए हुए हैं, एक लेफ़्ट की तरफ गया, एक राइट की तरफ है। और यहाँ पे जो येलो वुड दिया है, यहाँ पे येलो का मतलब है जो एक सीज़न होता है पतझड़ का, जिसे हम ऑटम के नाम से जानते हैं। और वुड का मतलब है लकड़ियाँ। उस समय क्या होता है, आ, सारी पत्तियाँ पेड़ से गिर गई होती हैं और पेड़ सूखा सूखा दिखाई देता है और पत्तियाँ ज़मीन पे गिरी रहती हैं। तो राइटर वही बता रहे हैं, जो पोएट हैं, पोएटर वही बता रहे हैं कि दो रास्ते मुझे दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ से अब तक जहाँ तक मैं आया, अब यहाँ पे दो ऑप्शन मेरे पास आ गए। अब वो दो ऑप्शन आप अपनी तरफ से कुछ भी समझ सकते हैं कि आप के पास ऑप्शन, आप घर में मिठाई खा रहे हैं तो लड्डू भी है, रसगुल्ला भी है, क्या खाओगे? अब रसगुल्ला खाओगे तो कहोगे ओह लड्डू खाए होते तो और मज़ा आया होता। अब लड्डू खाओगे तो शायद रसगुल्ला खाते तो और अच्छा लगता। दो ऑप्शन। सब्जेक्ट पढ़ना है, hindi पढ़ रहे हो तो सोचते हो मैथ पढ़ रहे होते दो तीन क्वेश्चन सॉल्व कर दिए होते। अब जब मैथ सॉल्व करने बैठे, इससे अच्छा तो hindi पढ़ लिए होते। यानी ये कन्फ्यूज़न जो है हर जगह आती रहती है हमारे पास ना। तो ऐसे बहुत सारे कन्फ्यूजन राइटर जो पोएट हैं, जो कवि हैं, वो भी ऐसे कंफ्यूज्ड हैं। तो बता रहे हैं दो रास्ते मुझे मिल रहे हैं जो कि अलग-अलग दिशाओं में जाते हैं, एक लेफ़्ट की तरफ, एक राइट की तरफ। और बता रहे हैं and sorry I could not travel both, और कहते हैं लेकिन सॉरी चाहूँगा कि मैं दोनों पे एक साथ ट्रेवल तो कर नहीं सकता हूँ, कि मैं लेफ़्ट वाले और राइट वाले पे एक बार में मैं एक ही रास्ते पे जा सकता हूँ, या तो लेफ़्ट पे जाऊँगा या तो राइट पे ही जा पाऊँगा। And be one traveller long I stood, और बता रहे हैं कि अब ये एक जगह खड़े होने, लुक डाउन, और एक जगह खड़े होकर के देख रहे हैं रास्तों को, as far as I could, तब तक देख रहे हैं जहाँ उनकी निगाह जहाँ तक जा रही, इट मीन्स रास्ते पे जब खड़े हो रहे तो वो अपनी निगाहों को वहाँ तक दौड़ा रहे हैं, इट मीन्स वहाँ तक देख रहे हैं जहाँ तक उनकी निगाहें जा रही है वहाँ तक उस रास्ते को देख रहे हैं, ये समझने के लिए कि कौन सा रास्ता मेरे लिए सही होगा और मुझे उस रास्ते पे ट्रैवल करनी है, उसी रास्ते पे मुझे आगे बढ़ना है, उसी वर्क को करने के लिए मुझे आगे बढ़ना है।
To where it bent in the undergrowth, और वहाँ तक देखते हैं आगे जाके रास्ता जहाँ पे बेंड हो जाता है, जहाँ पे मुड़ जाता है, कुछ हर्ब शर्ब या ट्रीज़, यानी कुछ रास्ते में छोटे मोटे पेड़ वृक्ष डालियाँ होती हैं, तो वो रास्ते में आ जाती है और रास्ता वहाँ से ब्लॉक्ड हो जाता है, हमको आगे का सीन नहीं दिखाई देता। तो राइटर बता, जो पोएट हैं यहाँ पे, राइटर नहीं होंगे पोएट होंगे, पोएट बता रहे हैं कि मैं वहाँ तक देख रहा हूँ जहाँ तक मेरी नज़रें जा रही हैं और जहाँ तक मैं देख सकता हूँ रोड को देख रहा हूँ और ये क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि मुझे कौन से रास्ते पे, जहाँ मेरे पास जो दो रास्ते हैं, मुझे उनमें से कौन से रास्ते पे ट्रैवलिंग करनी है, कौन से रास्ते पे आगे बढ़ना है। ठीक है, तो पहली लाइन में बता रहा है दो रास्ते हैं, एक लेफ़्ट और राइट, और लेकिन मैं दोनों पे एक साथ ट्रैवल नहीं कर सकता, मुझे एक ही रास्ते पे चलना होगा और मैं उस रास्ते को वहाँ तक देखता हूँ जहाँ तक मुझे क्लियरिटी दिख सकती है, जब तक कि वो आगे मोड़ उस पर नहीं आ जाता, रास्ता पेड़ और टाली टाल टहनियों और डालियों की वजह से ढक नहीं जाता, तब तक मैं उस वहाँ को उसको देख रहा हूँ। दे रहे हैं, मैं इसको फिर रीड कर रहा हूँ, आप पहले प्रोनाउंसिएशन इसका सुनिए, उसके बाद इसके वर्ड को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। बता रहा है, then took the other as just as fair and having perhaps the better claim because it was grassy and wanted wear, though as for that the passing there had warned them really about the same. अब यहाँ पे जो पोएट हैं रॉबर्ट फ्रॉस्ट जी, ये क्या है, ये कह रहे हैं कि then look the other as just fair. अब वो and having perhaps the better claim, अब दोनों रास्तों को देखते हैं और उनमें से एक सेलेक्ट करते हैं और वो जो सेलेक्ट करते हैं लेकिन वो ये सोचते हैं कि having perhaps a better claim, कि वो उसी रास्ते पे जाएं जिससे आगे उनको एक बेटर सही तरीके से जिसको उनको बेनिफिट जिसका हो। वो एक रास्ता जो सिलेक्ट करते हैं वो इसलिए क्योंकि it was grassy and wanted wear. वो कहते हैं कि जिस रास्ते पर दो रास्ते जो थे, एक पे बता रहे हैं कि घास नहीं थी और दूसरे पे काफ़ी घास उगी हुई थी, एक पे काफ़ी पत्तियां थीं जो कि दबी हुई थीं, एक पे काफ़ी पत्तियां और घास ज़्यादा उगी थी। अब यहाँ पे इसका तात्पर्य ये है कि जो रोड चुनना चाह रहे हैं, जो सेलेक्ट किए हुए हैं, उस पे बता रहे हैं कि मैंने सेलेक्ट कर लिया और मैं देख के आ रहा हूँ जिस रास्ते पर लोग ज़्यादा गए हुए थे उस पर, उस रास्ते पर घास नहीं थी, यानी वो रास्ता साफ़ सुथरा था, एकदम हमारा जो टारगेट होता है, यानी जो भी वर्क हम करना चाह रहे हैं, जिसको लोग ज़्यादा किए रहते हैं, हम भी वही सोच के करते हैं और वो आसान भी देखने में लगता है। तो यहाँ पे पोइट जो यही बता रहे हैं वो काफ़ी देखने में आसान लग रहा है, अपने अपने समझने का तरीका होता है। तो बता रहे ये रास्ता मुझे काफ़ी आसान दिख रहा है जिस पे लोग गए हुए हैं, लेकिन जिस पे लोग नहीं गए हैं वो रास्ते पे कुछ घासें भी उगी हैं, कुछ पत्तियाँ भी सूखी पड़ी हुई हैं, यानी वो रास्ता तो कम साफ़ है लेकिन वो इन्हें बेटर लग रहा है। वो बता रहे हैं कि ये रास्ता मेरे लिए ज़्यादा अच्छा हो सकता है जिसको कम लोग सेलेक्ट करते हैं, क्योंकि उस पर अगर वर्क किया जाएगा, मेहनत किया जाएगा तो और ईज़िली हम अपना टारगेट अचीव कर सकते हैं। बता रहे हैं though as for the passing there had worn them really about the same, लेकिन क्या बता रहे हैं, मैं वही रास्ता चुनूँगा कि जिस पे कम लोग जाते हों और had worn them really about the same, और जो भेड़ चाल होती है उसको चुनने से हिचकते हैं, झिझकते हैं और वही रास्ता चुनते हैं जिस पे कम लोग जाते हैं। और वो इसलिए बता रहे हैं क्योंकि देखिए दोनों रास्ते तो एक जैसे ही दिख रहे हैं। अब सोचने पे यही लगता है कि दोनों रास्ते एक जैसे हैं तो दोनों में से एक सेलेक्ट कर ले, लेकिन वही सेलेक्ट करते हैं जिस पे कम लोग जा रहे होते हैं और जिससे वो आसानी से इजली से अपना थिंकिंग उस पर इम्प्रूव कर सके, इसलिए उन्होंने वो रास्ता चुना। The morning equally lay in leaps no step had trodden black, oh I kept the first for another day, yet knowing how way leads on the way I doubted if I should ever come back. अब यहाँ पे फिर वही बता रहे हैं and both the morning equally lay, और जब हम दोनों चीज़ों, दोनों रास्तों को अगर सही से देखते हैं तो बता रहे हैं दोनों एक जैसे दिखती हैं। यहाँ पे मॉर्निंग इक्वली ले का मतलब सुबह एक जैसी होती है, बट यहाँ पे सुबह एक जैसे का मतलब तात्पर्य ये है, मीनिंग ये है कि दोनों एक जैसे दिखती हैं। इन लीप्स, और बता रहे हैं जो रास्ता इन्होंने सेलेक्ट किया था जिस पे कुछ पत्तियाँ दबी हुई थी, यानी बहुत कम पत्तियाँ थी, यानी सॉरी इन्होंने जो सेलेक्ट किया उस पर उस पर ज़्यादा पत्तियाँ थीं और एक रास्ता जो कि काफ़ी साफ़ था, तो इन्होंने कहा मैं इस रास्ते को सेलेक्ट कर रहा हूँ, इस पर ढेर सारी पत्तियाँ जिस पे लोग कम जाते हैं। Because and I kept the first for another day, और मैं जो दूसरा वाला रास्ता जिस पे uh, रास्ता साफ़ है और लोग कम बहुत ज़्यादा आते जाते, उस रास्ते में फिर कभी चला जाऊंगा। बट ये चीज़ देखिए अब यहाँ पे फिर एक कन्फ्यूज़न इनको हो रहा है, yet knowing how they how way leads on the way I doubted if I should ever come back. ये चीज़ अभी भी ये डाउट में है येट, और ये जानने की कोशिश भी इनकी है कि क्या वो उस रास्ते पे दोबारा वापस लौट के आ पाएंगे उस दूसरे रास्ते पे जाने के लिए, कि वो आएंगे उस रास्ते पे जाने के लिए दोबारा नहीं लौट पाएंगे। ये भी उन्हें डाउट है कि वो उन्होंने रास्ता जो चुना वो घास वाला था, यानी ऐसा रास्ता था जिस पे कम लोग जाते थे, तो उन्होंने वो रास्ता चुना। लेकिन बता रहे हैं कि मैं जो दूसरा वाला रास्ता जिस पे लोग ज़्यादा जा रहे हैं, मैं इस पे क्योंकि रास्ता साफ़ है तो फिर कभी लौटूंगा जब तो दूसरे वाले रास्ते पे चला जाऊंगा।
लेकिन बता रहे हैं कि मैं लौटूंगा कि नहीं लौटूंगा ये आ, इनको कंफर्मेशन नहीं हो पा रहा है, ये डाउट में रहते हैं। अगेन लास्ट वाली लाइन में बता रहा है, I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages hence, two roads diverged in a wood and I I took the one less travelled by and that has made all the difference. अब इस लास्ट पैराग्राफ में पोएट जो है बताने की कोशिश कर रहे हैं, I shall be telling this with a sigh. Sigh का मतलब होता है कि जब हमें क्या होता है, एक लंबी सांस लेते हैं या तो बहुत थक चुके थे, ओह, यानी एक आह भरी जब सांस लेते हैं या तो बहुत थक चुके होते हैं या कोई बड़ा डिसीजन ले लेते हैं ना, या चैन की जब सांस लेते हैं एकदम रिलैक्स मोड में होके, तब हम उस वर्ड को शाई कहते हैं, आह भरी सांस लेना। तो यहाँ पे जो राइटर हैं वो भी आ, कह रहे हैं आई शैल बी, यानी ये आने वाले समय के लिए बता रहे हैं कि I shall be telling this with a sigh, और इसको आह भरी सांस के साथ कह रहे हैं मैं इसको बाद में बताऊंगा, आई शैल बी टेलिंग, मैं इसको बाद में बताऊंगा कि somewhere ages and ages hence, ठीक है, कि जो आने वाले टाइम में, यानी एजेस एंड एजेस का मतलब होता है उम्र, लेकिन यहाँ एजेस एंड एजेस का मतलब युगों युगों तक, यानी आने वाले कई सालों तक, आने वाले फ्यूचर में, आने वाले समय में कि जो मैंने रास्ता चुना, the two road diverge in a wood, कि वही जो दो रास्ते जो अलग अलग दिशाओं में जा रहे हैं, एक लेफ़्ट है एक राइट है, यानी दो अलग अलग हमारे पास डायरेक्शन है जाने के लिए, जो दो अलग अलग रास्ते डिवाइड हुए हैं, कि वहाँ पे मैं जिस रास्ते को सेलेक्ट किया हूँ, I took one less travelled by, जिस पे कम लोग जाते हैं, मैं जो रास्ता चुना हूँ, and that has made of all the differences, कि उन दोनों रास्तों पे जाने के बाद क्या डिफरेंस होता है। इट मीन्स अगर आज मैं कोई रास्ता सेलेक्ट कर रहा हूँ, ऐसा रास्ता जो जिस पे कम लोग जाते हैं, यानी ऐसी चीज़ मैं करता हूँ जिसको कम लोग करते हैं, या अगर मैं दूसरी पॉइंट की बात करूँ वो चीज़ करता हूँ जिसको सारे बच्चे करते हैं एज कॉमन चीज़, अगर उसको करता हूँ तो आज तो मुझे इसका डिफरेंस पता नहीं चलेगा। It means if we are student, अगर हम एक स्टूडेंट हैं, अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अगर आज जो भी आप पढ़ेंगे, एक तो जो कॉमन बच्चे दो घंटे एक घंटे पढ़ते हैं, आप उनके जैसा पढ़ोगे। वो दूसरी चीज़, अगर आप जो ऐसे बच्चे जो कि काफ़ी ज़्यादा पढ़ते हैं, हमेशा स्टडी में लगे रहते हैं, अच्छी अच्छी चीज़ें, अच्छी किताबें पढ़ते हैं, ठीक है, अच्छे उनके सारे आइडियाज़ हैं, अच्छे फ्रेंड्स हैं, अब उनकी तरह यानी वो ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। अब एक होता है कि नहीं, दो घंटे मेहनत करने से आसानी से सारे बच्चे दो घंटे कर रहे हैं तो सारे लोगों की तरह मैं भी दो घंटे पढ़ूँ। और दूसरी चीज़ नहीं, वो छः घंटे पढ़ रहा है, मैं भी छः घंटे पढ़ूँगा, तो यानी लेकिन उसको एक दो लोग ही करते हैं, तो ये डिसाइड आपको करना होता है, लेकिन इसका जो रिज़ल्ट आएगा वो आज नहीं पता चल पाएगा, इसका पता चलेगा एजेस एंड एजेस, यानी आज से कई सालों बाद, इन फ्यूचर, आज से चार साल बाद, दस साल बाद इसका जो इफ़ेक्ट आएगा वो आप बता पाओगे। तो राइटर भी वही बताना चाह रहा है, आपको कैसे पता चलेगा आज से दस साल बाद जब आप बड़ी क्लासेस में होंगे, अपनी study graduation post graduation qualify कर चुके होंगे, अच्छा कोई जॉब कोई बिजनेस कर रहे होंगे, तो उस समय पता चलेगा। अगर मैं एक ये जो दो रास्ते मेरे पास थे अलग-अलग, एक तो था जिसमें एक दो घंटे पढ़ के बस स्कूल का वर्क हम लोग कर ले रहे थे, बस इतना कि टीचर्स हमको डांटे ना, फैमिली से कोई प्रेशर ना हो, एक तो वो रास्ता था। दूसरा रास्ता था कि नहीं, सिर्फ मैं वर्क पूरा करने के लिए नहीं और स्टडी और घर से डांट खाने के लिए नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ रहा हूँ अपना कोई आ, अच्छी गवर्नमेंट जॉब के लिए, अच्छी प्राइवेट जॉब के लिए, अच्छे बिजनेस के लिए, कि मैं अपना अपना खुद का टैलेंट खोज सकूँ और अच्छे टैलेंट हमारे अंदर होंगे तो हम अपना कोई बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं। तो इस चीज़ के लिए तो इसका रिज़ल्ट आपको आज से दस बीस साल तीस साल बाद पता चलेगा, जब आप कोई बिजनेस कर रहे होंगे, आपके अंदर बहुत सारे टैलेंट, बहुत सारी चीज़ें आपके अंदर क्वालिटी आ जाएंगी, उस टाइम इसको बता सकते हैं। तो राइटर भी वही बता रहा है कि मैं इस चीज़ को फ्यूचर में बताऊंगा कि आज से युगों युगों तक, यानी बहुत सालों बाद जो होगा, ये जो दो रास्ते हैं इनमें से वो रास्ता चुनना मेरे लिए जिस पे कम लोग जाते थे सही था कि गलत था, ये मैं आज नहीं बता पाऊँगी, ये मैं बताऊँगा बाद में, आज से युगों युगों बाद, यानी बहुत साल बाद ये क्लियर हो पाएगा कि ये जो दोनों का अंतर था कि जिस पे सारे लोग जा रहे थे या जिस पे कम लोग जा रहे थे, ये सही था या गलत था, इसको बाद में ही पता चल पाएगा। तो राइटर भी इसी तरह से कंफ्यूज्ड है, आप भी कंफ्यूज रहते होंगे, बट डोंट बी कंफ्यूज्ड। आप सिर्फ अपना वर्क अच्छे से करिए, जो भी टॉपिक्स मिले, जो भी वर्क हो, अच्छे से पूरी ईमानदारी से, अपने टीचर्स को सिर्फ शो ऑफ करने के लिए ना पढ़िए। फैमिली वाले मम्मी पापा पेरेंट्स भैया दीदी आपको ना डांटें इसलिए ना पढ़िए। आप पढ़िए सिर्फ अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करने के लिए। आपकी नॉलेज बढ़ेगी तो आपके अंदर टैलेंट आएगा, उस टैलेंट से आप कुछ भी कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ राइटर कंफ्यूज्ड है, जो हमारे पोएट जी हैं वो जैसे बता रहे कि मैं कंफ्यूज था लेकिन इसका इफ़ेक्ट बाद में पता चला, तो वही इफ़ेक्ट अब उन्होंने वो तो सक्सेस हो गए अपने लाइफ में, सक्सेस हो गए, लेकिन अब डिसीज़न आपको लेना है। आपके पास भी दो रास्ते हैं, लॉकडाउन चल रहा है, आप कम पढ़ोगे ज़्यादा पढ़ोगे, सिर्फ टीचर्स को यह बताने के लिए करोगे कि सर मैंने आपका वर्क कंप्लीट कर लिया, ये देखिए फ़ोटो मैंने व्हाट्सएप कर दी, आप देख लीजिए, इसके लिए पढ़ना है या अपनी नॉलेज इम्प्रूव करने के लिए पढ़ना है गाइस, ये डिसीज़न आपका है। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। स्टोरी बहुत ही अच्छी थी। ये कन्फ्यूज़न राइटर जी के द्वारा हर जगह पे दिया गया कि हम भी ऐसे कंफ्यूज रहते हैं, सुबह चार बजे उठना है कि सुबह सात बजे उठना है। अगर सात बजे उठूँगा तब भी कोई नहीं डांटेगा, चार बजे उठूँगा तो कोई नहीं डांटेगा, वर्क तो मैं एक घंटे में कंप्लीट कर लूँगा।
तो गाइस आप अपना एक रूटीन बनाइए, अपने समय से उठिए, अपने सारे कार्य करिए। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसके बाद इसके क्वेश्चन और आंसर की तरफ। तब तक इस आप पोएम को पढ़िए, रीड कीजिए, स्टडी कीजिए, समझिए। अगर अभी भी कहीं प्रॉब्लम लगे तो आप उस पॉइंट को कमेंट बॉक्स में, और ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने आपकी जो फ्रेंड लिस्ट उन सबको भी ये वीडियो शेयर कीजिएगा। और मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के क्वेश्चन और आंसर के साथ। तब तक के लिए thank you, have a nice day, bye bye.